तो आज की वीडियो में आपको जानने को मिलने वाला है 10 किलो वोट के ओफ ग्रिड सोलर सिस्टम की कीमत के बारे में यहाँ पर हम पहुचे हैं होस्पिटल में और यहाँ पर 10 किलो वोट के दो अलगलक सिस्टम लगे हुए है यह तो सिस्टम आप देख रहे हैं यह आज से डिर से दो साल पहले लगा था और यह अभी लेटस्ट लगाया गया है और यहाँ पर अब आपको इसकी लेटस्ट प्राइस के बारे में जानने को मिलने वाला है तो चलिए वीडियो को सरू करते हैं आज हम पहुँंचे हैं एक उस्पिटल के अनदर और यहां पर यूडियल कमपणी का 20 KV का सोलो सिस्टम लगा हुआ है उसके बाद में अभी 10 KV का सिस्टम अलग से इस्टोल करवाया है तो यहाँ पर इन्हों ने पहले सिर्फ ट्राइ करने के लिए 10 kWh का सिस्टम लगवाया था अगर इसे अच्छा रिजाल्ट मिलेगा यह बात में 10kWh का सिस्टम लगवाएंगे इसलिए यहाँ आप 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 देख सकते हैं कि इन्हों ने जो पहले लगवाया था वो polycrypto line technology के साथ हमें लगवाया था उसमें भी इनको काफी अच्छे result देखने को मिले थे और अभी जो इनका system लगा है वो latest technology के मौन प्रक half cut technology के solar panel के साथ हमें लगवाया है जो कि आप देख पा रहे होंगे वीडियो के अंदर भी तो यहाँ पर हमें पता है hospital के अंदर की जाना critical काम होता है यहाँ पर life बचाने का काम होता है और यहाँ पर ऐसी बहुत सारी machine लगी होती है जहाँ पर एक patient को 24 गंटे उस machine के साथ हमें जोड़ के रखना जरूरी होता है और वो machine बिजली के थरू की चलती है तो उनकी जो supply है वो 24 गंटे non-stop होना बहुती जरूरी है तो वहाँ पर काम आता है हमारा inverter तो यहाँ पर अगर हम inverter नहीं लगाते है तो वो machine बंद हो जाती है और किसी भी patient को फिर वहाँ पर दिकत हो सकती है तो यहाँ पर काफी लोगों को generator का option भी दिखता है लेकिन generator के साथ में काफी ज़्यादा बड़ी problem आती है change over time को लेकर क्योंकि अगर आपका generator आप स्टार्टे भी करते है तो वो 3-5 मिनिट तक ले लेता है स्टार्ट होने के लिए तो इतना समय के पास साथ ना हो तो इसलिए वहाँ पर आपका inverter system बहुती बड़िया काम करता है क्योंकि जो इसका change over time है वो बिल्कुल ना के बराबर होता है और आपको पता ही नहीं सलता कभ इलक्ष से आई है और कभ गई है और इसके अलावा गर आपने solar panel लगवाए है तो आपका वहाँ पर बिजली का बिल भी कम हो जाता है तो चलिए इस complete system के बारे में आप बात करते हैं और सबसे बहले बात करने माले हैं यहाँ पर solar panel की ही जैसे मैंने बताए है यहाँ पर polycastle line technology के पहले solar panel लगए है पुरान सिस्टम 10 किलो वोट का तो यहाँ पर 330 वाट के पैनल लगए हुए है और यहाँ पर देख सकते हैं यह लगबग 28 solar panel लगए है तो अभी इनोंने जो लेटर्स टेकनलोजी के solar panel लगवा है वो यहाँ पर 540 वोट के और 18 solar panel लगवा है तो आप देख सकते हैं कि कितनी कम जगह में अभी इनका 10 किलो वोट का सिस्टम त्यार हुआ है कहां पर इनोंने पहले 28 लगवा थे अभी सिर्फ इनका 18 से काम चल गया है इसके अलावा यहाँ पर इनोंने जो stand लगवाया है वो भी काफी heavy quality का लगवाया है hot dip galvanized iron का यहाँ पर use हुआ है जो कि काफी लंबे समय तक चलता है और जंग वगवारा इसको नहीं लगता इसके अलाव जो इसकी foundation है वो भी काफी अच्छी की गई है क्योंकि हमाई solar panel के उपर हमें 27 साल की warranty मिलती है तो यहाँ पर इसका structure होता है वो भी मजबूत होना जरूरी है और उसकी foundation भी मजबूत होना जरूरी है ताकि वो अगले 25-30 साल तक बड़े है राम से चल सके इसके अलावा इस system के ब्रटक्शन के लिए यहाँ पर ऐर्विज्ट के आता है और लइटनिंग एर्श्टर का भी यूज्ट की ओता है यहाँ पर तीन तरह की अर्थिंग होती है यहाँ पर इसबचिवर पहली अर्थिंग होती है तो उस चीज़ को आपको avoid करना है और कम से कम 3F Think OPU के आपे करना है तो चलिए आप बात करते हैं यहाँ पर इनके inverter system की यहाँ पर off-grid system है तो यहाँ पर battery लगी हुई है इसके लिए हम यहाँ पर नीचे inverter system के पास जाकर बात करते हैं तो इस रूम के अंदर इनका complete inverter battery का setup रखा हुआ है और इसके अंदर इतनी जगह नहीं है कि हम खड़ियो के वीडियो पर आए तो मैं बारसी आपको बता देता हूँ और वीडियो के अंदर आपको short के अंदर दिखा दूगा कि यहाँ पर जो inverter battery system कैसा लगा हुआ है जिसको कम battery backup चाहिए या दिन में ही ज्यादा लोड़ चलाना है देन वो दस battery वाले शिप में अपना 10 किलोड़ के system तियार कर सकता है इसके अलावा जो यह inverter आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है यह off-grid inverter नहीं है यह hybrid inverter है यानि कि इससे बाद में अगर यह grid अक्सपोर्ट करना चाहे तो भी इसी inverter से यह grid अक्सपोर्ट भी कर सकते है यह utility company का sigma plus grid export solar PCU है और यहाँ पर इसके अंदर आपको RMPT technology मिलती है जिससे कि यह 30% extra efficient हो जाता है दूसरे inverter से और यहाँ पर इसके अंदर आपको DSPIC based pure sine wave डिजाइन देखने को मिलता है और यह grid interactive है जैसा कि मैंने पहले बताया इसके अंदर maximum priority solar power को रहती है यानि कि maximum power यह solar की यूज़ करता है जिससे कि आपका बिजली का बिल बहुत ही कम हो जाता है दूसरा ग्रीड export का फिचर अगर आप यूज़ करते है तो उससे भी आप बना बिजली का बिल जीरो तक भी कर सकते है इसके लावे इसके अंदर आपको एक optional फिचर भी मिलता है जो की remote morator का है ज इसके डिस्पले दी गई है जिसमें काफी parameter इसके देख सकते हैं आप जिससे कि आपको पता लग जाता है कि डिस्पले के ऊपर क्या-क्या यह दिखाई दे रहा है साथ में ही यहाँ पर कुछ बटन दिये जाते हैं जिससे कि आप इसके अंदर parameter को configure कर सकते हैं अपनी जरू इसके इनवर्टर में मिलते हैं जैसे कि ग्रिन चार्जिंग को इनेवल डिसेबल कर रहा आई टी लोड को इनेवल कर रहा आप यह सबी काम आप इस इनवर्टर के तरू कर सकते हैं और यहां पर जो यह कंपलेट से स्टम लगवाया है अब उन से हम जानते हैं इसके तो उस समय दस किलोवाट का सिस्टम की किमत कितनी आई थी से लगबग उस्टिम 6 लाख रूपे के राउंट थी और उसके अंदर क्या-क्या-क्या इन्हों को दिया था पंदरा बैटरी थी और 10 किलोवाट की सोलर प्रेट और सारी फिटिंग वे गए रहा थी उसके अंदर तो जैसे कि मैं यह पर देख सकता हूं यह आपने तिन्स वाट के पोली टेक्नलोजी थी अब वाला जो लगा है वह अपने लाख रूपे में यह लगवाए तो उस्टम इन पैनल की कीमत काफी जादा थी से आउस्टम पैनल की जादा थी जादा अभी जो इन्होंने लेंस है तो दस बैटरी हैं हो गई उसके साथ में और दस किलोवाट के पैनल है प्योर फिटिंग के साथ सब कुछ है तो अभी लगवक डेड़ लाक रूपे कम लगें बेल चिर्फ पाच बैटरी की कोस्टिंग कम होई है और बाकी जो है रिट कम हो गए है और लगवक एक लाक पर और लगवक बिस्तम अभी लगवाया है तो भी इसकी तो पीमत ही वह लगवक, दस किलोवक का स्वलवर सिस्टम अगर आप अपने घर पे लगवाते हैं या कंश भी लगवाना चाहते हैं कम्प्लिर लाक Пी पी लगवा सकते हैं और इस्से पहले हमने आपको 10 व्यों व सीटम लगवाए किर से दस किलोट का सिस्टम लगवाई सब्सक्राइब निचे होस्पिटल के लिए नीचे पहले होस्पिटल है उसमें 10 15 कमरे एंड डॉक्टर साब का कैबिन हो गया और उन्हें लैब होगी उसके लिए इनों ने दसको आश्बान प्रत अच्छा था थे सार तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे इन्होंने हालां कि पुरानी टेक्वाटी के साथ में लगवाय था फिर इनको काफी अच्छा रिजाट देखने को मिला है इसलिए अभी इन्होंने लेटेस्ट टेक्नलोजी के साथ में अपने च्छत के उपर आप लगवा लिया है और अगर अगर आप से कोई इस्टल करवाना चाहता था अपना इसनक कर सकते हैं सिर्पनी तो इसके उन्हों में इतना ही अगर में स्वाल और यह उपόσना है गया lattice attitude को सब्सक्राइब सब्सक्राइब जुशाद का ने की वीडियो आप पोसमूंश में मिलती रहें I झान्यवाद